हमसे हमेशा जुड़े रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।
चिकली परिसर में लक्ष्मण देवासी की हत्या, चार बहनों का इकलौता भाई था लक्ष्मण। पुणे स्थित पिंपरी चिंचवड़ शहर के चिखली परिसर हारगुड़े बस्ती में 8 वर्ष के बालक की पत्थर से कुचलकर निर्मल हत्या की घटना रविवार को रात 8:30 बजे घटी। लक्ष्मण देवासी उम्र 8 वर्ष, पिता का नाम बाबूराम देवासी। चिकली पुलिस स्टेशन के वरिष्ठ पुलिस निरीक्षक वसंत बाबर ने बताया कि लक्ष्मण देवासी का मृत शरीर एक टूटे फूटे पत्र सेट के खाली मकान में पड़ा मिला। परिजनों का कहना है कि लक्ष्मण देवासी रविवार को दोपहर 12 बजे से गायब हुआ है। लक्ष्मण देवासी मूल रूप से राजस्थानी है। चार बहनों के बीच में अकेला भाई था। पुलिस ने परिचय बच्चे के लापता होने की शिकायत दर्ज करवाई थी। घटनास्थल पर additional police commissioner Dilip Shinde, DCP Anand Baite, police निरीक्षक बसंत बाबर मुआवले की जांच करने पहुंचे। लगभग 1000 मारवाड़ी प्रवासी बंधु समाज के लोग एकत्रित होकर न्याय की मांग कर रहे हैं। जब तक आरोपी को गिरफ्तार नहीं किया जाएगा तब तक बच्चे का अंतिम संस्कार नहीं करेंगे। पूरे देवासी समाज व 36 कुंभ के प्रवासियों में आक्रोश। परिजन के साथ मारवाड़ी समाज राजस्थानी हिंदू संगठन समाज न्याय की गुहार लगा रही है। मृतक के पिता के किराने की दुकान है, उसी से पूरे परिवार का गुजारा करता है। इस घटना में चिकली क्षेत्रीय परिसर में खलबली मच गई। चिकली परिसर पहले में संवेदनशील माना जाता है। आते दिन हत्या, सेंधमारी, चोरी, छेड़खानी, फिरौती की घटना घटती रहती है। चिकली परिसर में दस्तक का माहौल, पूरे मारवाड़ी समाज में आक्रोश। लक्ष्मण देवासी को न्याय मिले, न्याय मिले, हत्यारों को फांसी मिले, यही हमारे समाज की मांग है, जिसमें हजारों समाज बंधु व 36 कौम के दर्जनों संस्थाओं के पदाधिकारी सदस्यगण उपस्थित थे, जिसमें समाज सेवी मोहन देवासी, देवासी समाज अध्यक्ष नगाराम देवासी, भाजपा नेता रामलाल देवासी जवाली, ओम सिंह भाटी, हरीश भाई वर्मा, जोराराम देवासी, लाबूराम देवासी, रामलाल सिरवी, जयराम देवासी, दयाल बिश्रोही, वनराज देवासी, पप्पू देवासी, आसू देवासी आदि हजारों संस्था के पदाधिकारी व सदस्यगण उपस्थित थे। जागरूक टीवी के लिए पुणे से आसू देवासी की रिपोर्ट।